पहले तो सभी civil engineer भाइयों को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज का वीडियो रहने वाला है इंटरव्यू क्वेश्चन पे। बालाजी कंस्ट्रक्शन कंपनी में इंटरव्यू दिया मेरे एक फ्रेंड ने, तो उससे तीन प्रैक्टिकल इंटरव्यू क्वेश्चन पूछे गए। तो वही तीन प्रैक्टिकल इंटरव्यू क्वेश्चन आपको एज ए फ्रेशर भी पूछ सकते हैं, एक दो साल का एक्सपीरियंस है तब भी पूछ सकते हैं। पहले क्वेश्चन सुन लेना। उनसे पूछा गया कि जब कंक्रीट किया जाता है, पंपिंग की जाती है, मतलब कंक्रीट को पंप किया जा रहा है, तो उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आ जाती हैं और एक site engineer उसको कैसे हल कर सकता है और क्या-क्या दिक्कतें आपने देखी हैं एज ए site engineer. ये पहला क्वेश्चन पूछा गया था। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि जो क्यूब टेस्ट किया जाता है, डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का ही क्यूब क्यों टेस्ट किया जाता है, सौ बाई सौ का क्यों नहीं करते या तीन सौ बाई तीन सौ का क्यों नहीं करते। तो ये भी इंटरव्यू क्वेश्चन उनसे पूछा गया। फिर उनसे इंटरव्यू क्वेश्चन पूछा गया था, जब हम एम सिक्सटी से अबव जाते हैं, कोई डिजाइन मिक्स है एम फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी या सेवेंटी, तो उस केस में क्या दिक्कतें आती हैं, जो स्ट्रक्चरल मेंबर होता है क्या क्या वो रिएक्शन देता है, क्या रहता है, वो सब चीज़ें उससे पूछेगी। पहले का आंसर क्या था मैं बता देता हूं, उनका क्लियर हो चुका है, वो बालाजी कंस्ट्रक्शन में एज ए site engineer लग चुके हैं, तीन साल का एक्सपीरियंस था और अभी जॉब कर रहे हैं और सैलरी जो रह रही है उनकी वो इस समय है अट्ठाईस हज़ार रुपये अकोमोडेशन के साथ। तो अच्छी सैलरी है सिविल की लाइन में, बस आपको नॉलेज होना चाहिए। तो नॉलेज कैसे आएगा, वीडियोस हेल्प करेंगी, साइट हेल्प करेगी और यूट्यूब गूगल हेल्प करेगा। सबसे पहली चीज़ है पंपिंग वाला क्वेश्चन जो था। देखो जब भी हम कंक्रीट करते हैं पंपिंग से साइट पे, सबसे पहली दिक्कत आती है हमारी सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग हो जाती है। सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग क्या हो गई, जब कंक्रीट डाला जा रहा होता है, थर्ड फोर्थ फ्लोर है या फोर्थ फ्लोर है, यहाँ दिक्कतें स्टार्ट होती हैं, एक दो फ्लोर में दिक्कत आती है। थर्ड फोर्थ फ्लोर में क्या होता है, आपका एग्रीगेट अलग से आता है, मोस्टली पानी आता है पहले, मतलब पानी आ गया तो सीमेंट आ गया, पहले सीमेंट आ गया, पीछे एग्रीगेट, और वो तो चोक हो जाएगी आपकी पंपिंग वो। तो सबसे पहली चीज करनी होती है, जो स्लम्प चाहिए होता है वो 125 से 150 एम एम स्लम्प एक्सेप्टेबल होता है, ये पहले उसको चीज कहनी है। दूसरी चीज का आपको क्या कहनी है कि उसमें जो सीमेंट की रेशियो होती है वो ज़्यादा होनी चाहिए, 10% एज कंपेयर टू जो नॉर्मल कंक्रीट हम करते हैं उससे 10% हमें ज़्यादा कंक्रीट करना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ चोकिंग या पंपिंग रुकता है वो होता है एग्रीगेट का साइज। अगर आपने प्रॉपर ग्रेडिंग नहीं की है एग्रीगेट की तो दिक्कतें आने वाली हैं। तो एग्रीगेट अच्छा होना चाहिए, सीमेंट की रेशियो अच्छी होनी चाहिए, मतलब जो मिक्स बनाया जाएगा पूरा डिजाइन मिक्स अगर प्रॉपर से डिजाइन होगा पंप के हिसाब से तो आपको पंपिंग में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ये आंसर उन्होंने दिया और आंसर एक्सेप्ट हुआ, यही आंसर था। ठीक है, नेक्स्ट था डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब क्यों ही यूज किया जाता है। इसके लिए पहले समझो जो हमारी मशीन होती है जिससे हम कंप्रेशन टेस्ट करते हैं, क्यूब क्या है, ये कंक्रीट का स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए हम करते हैं, और क्यूब के लिए हमें चाहिए मशीन चाहिए, कंप्रेशन टेस्ट मशीन।
तो जो मशीन की कैपेसिटी होती है, आपने उस पर नोट किया कभी कि कितना उसको लोड दे सकती है वो उसको ब्रेक करने के लिए? 2000 किलो न्यूटन मैक्सिमम मोस्टली जो मशीनें इंडिया में यूज़ की जाती है 2000 किलो न्यूटन ही मैंने देखा है। ठीक है, उससे ज़्यादा होगा तो अच्छी बात है, कई कई जगह होता होगा क्योंकि अगर साइज़ बड़ा है मेंबर का तो ज़्यादा चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ है। और साथ ही साथ इसमें टिप्स दे लो जो इंडिया में किया जाता है डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ, USA, France, Japan, Australia, New Zealand, इन जगह पे क्या किया है, सिलेंडर यूज किया जाता है तीन सौ बाई डेढ़ सौ का सिलेंडर। ये बात अलग रही। अभी मैं समझाता हूँ, थियोरेटिकल समझ जाओगे। को समझने के लिए पहले ये समझना, डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब हम टेस्ट करते हैं, उसको तोड़ने के लिए मशीन की स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए वो पता चल जाएगी अगर, फिर डेढ़ सौ का पता चलेगा, तीन सौ का। देखो लो, हम रिजल्ट कैसे निकालते हैं, लोड अपॉन एरिया, हमारी स्ट्रेंथ जितनी होती है लोड और अपॉन एरिया चाहिए होता है। तो लोड कितना चाहिए अगर डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब है, एम थर्टी बना रहे हो, एम फोर्टी या एम फिफ्टी, तो लोड कितना चाहिए उसको तोड़ने के लिए, स्ट्रेंथ और एरिया। अगर हमने देखो M thirty five concrete grade use किया, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, इसको मैं केजी में कन्वर्ट करता हूँ तीन सौ पचास। फिर हमें डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब यूज कर रहे हैं, पंद्रह सेंटीमीटर बाई पंद्रह सेंटीमीटर, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेना, इसको केजी में, तो हमें मिल जाएगा लोड हमें चाहिए seven eight seven five zero K G, लेकिन मशीन पे किलो न्यूटन में होता है तो एक सौ दो से उसको डिवाइड कर लो, तो हमें चाहिए लोड सात सौ बहत्तर किलो न्यूटन। तो अगर हम डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब टेस्ट करते हैं तो हमारा बहत्तर किलोमीटर चाहिए, हमारी कैपेसिटी है मशीन की दो हज़ार, तो हो जाएगा। फिर नीचे आते हैं सौ बाई सौ का अगर क्यूब, तो क्वेश्चन था कि सौ बाई सौ का कर सकते हैं यूज, ये हाँ कर सकते हैं, उस केस में करते हैं जब क्या होता है, जब स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, एम एटी हो गया या एम सिक्सटी हो गया, तो उस केस में डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का अगर क्यूब बनाएंगे तो हमें बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए होगी उसको तोड़ने के लिए। उस केस में हम डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का क्यूब बनाते हैं कि वो इजिली टूट जाए। अगर एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे सौ बाई सौ बाई सौ का क्यूब है, दस सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर, तो एम थर्टी फाइव ही है, ठीक है, तो हमें कितना लोड चाहिए, एक सौ तीन किलो न्यूटन। कम हो गया ना, सात सौ बस कितना कम हो गया। अगर वैसे ही दस बाई दस by M thirty M eighty है, ठीक है, एट फिफ्टी इसको कन्वर्ट कर लेंगे तो जो आएगा, तो आप देखना कि इतनी, मतलब सारी कहानी किसकी है, कंप्रेशन स्ट्रेंथ मशीन की। अगर वो हमारे पास ज्यादा कैपेसिटी होगी तो हम तीन सौ बाई तीन सौ का भी क्यूब बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन सौ तीस सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, एम थर्टी फाइव को कर रहे हैं टेस्ट, तो तीन three one five five zero हमें चाहिए, मतलब मशीन की कैपेसिटी होनी चाहिए three zero eight eight kilo newton, तभी वो इस क्यूब को तोड़ पाएगी, तभी हमारा टेस्ट होता है। तो मशीन की कैपेसिटी पे डिपेंड होता है, कोई भी क्यूब हम यूज कर सकते हैं, बस हमें मशीन हमारे पास अवेलेबल होनी चाहिए। ये आंसर अगर आप दोगे तो आपका आंसर पास, आपकी जॉब पक्की।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था उनसे कि अगर देखो एम सिक्सटी ग्रेड यूज़ करते हैं डिज़ाइन मिक्स या एम सिक्सटी फाइव सेवेंटी जो भी यूज़ करते हैं तो उस केस में क्या दिक्कतें आती हैं। तो आपका एज ए site engineer वो आंसर देना चाहिए कि मेंबर का साइज़ तो छोटा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेंबर आप जैसे 600 बाई 600 का कॉलम था, अगर हम ग्रेड ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो वो 600 की जगह हम 300 बाई 300 का दे सकते हैं, लेकिन उसमें दिक्कतें आएगी हमें थर्मल क्रैकिंग की, थर्म, थर्मल स्ट्रेन हो जाती है कंक्रीट के अंदर, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, तो ये क्रैकिंग जो होती है वो हमें फेलियर की तरफ ले सकती है। तो इसीलिए जब भी आपको ज़्यादा ग्रेड का कंक्रीट यूज़ करना है तो थर्मल क्रैकिंग को ध्यान में रख के उसको डिज़ाइन करना है, और उसकी डक्टिलिटी डिक्रीज हो जाती है, मतलब जो कंक्रीट है वो जो स्ट्रक्चर है वो ब्रिटल हो जाता है, एकदम से टूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो उस चीज़ को भी हमें ध्यान में रख के डिज़ाइन करना पड़ेगा। दूसरा, फायर रेजिस्टेंट भी कम हो जाते हैं। तो ये एक दो चीज़ें अगर आप बोल दोगे तो उसको आइडिया लग जाएगा कि नहीं आपको आइडिया है कि जब ज़्यादा ग्रेड का कंक्रीट यूज़ किया जाता है उससे स्ट्रेंथ बढ़ती है, उससे मेंबर का साइज़ छोटा होता है, लेकिन कुछ चीज़ें उसको ध्यान में रख के उसको डिज़ाइन करना पड़ेगा, तभी वो सक्सेसफुल है। ऐसे अगर आप ग्रेड ज़्यादा करते गए स्ट्रक्चर तो स्ट्रांग हो जाएगा, लेकिन फेलियर के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। तो ये तीन क्वेश्चन थे, मेरे ख्याल में आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया होगा। और इंटरव्यू में जो एक्सपीरियंस civil engineers होते हैं, जो site engineer के लिए जा रहे हैं या किसी दो, दूसरी कंपनी में, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप चाहते हो कि ये सीरीज़ में कंटिन्यू रखूँ, आपको ऐसे क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं, तो डेली एक क्वेश्चन ले आ जाऊँ, ले आऊँगा और आपका प्रैक्टिकल प्रिपरेशन भी हो जाएगी। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन ऐसे वीडियोज़ में लाता रहूँगा। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।